हलो दोस्तों स्वागत एक बार फिर आपका मेरी यूट्यूब चेनल इलेक्टिक कॉर्णर पे दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं आज हमारे पास यह टॉप कार्ड है तीन प्लेट वाली मॉस्पेट मशीन का टॉप कार्ड है जो कि बिल्कुल न्यू है ब्रांड न्यू ह इसमें कोई खराबी नहीं है लेकिन जब इसमें खराबी आती है तो कई मेरे जो भाई हैं वो परिशान हो जाते हैं कि भाईया सब कुछ सही है लेकिन आउटपुट नहीं आ रहा है मॉस्पेट भी चेक कर लिए और 24 वोल्ट भी बनियां बन रहे हैं कंट्रोल कार्ड भी स है ड्राइवर भी सही है ड्राइव भी सही बन रहे हैं लेकिन आउटपुट नहीं मिल पा रहा है जो यहां हमको चाहिए तो उस आउटपुट को जानने के लिए कि आखिर ऐसी क्या चीज़ है कि हमारा सब कुछ सही होते हुए भी आउटपुट नहीं मिल रहा है जबकि ब पीच वाली प्लेट में भी डायोड सही है लेकें आउपुट नहीं है तो दोस्तों हमें यह मालूम है कि आई आई आरेफ जो होते हैं आई आई आरेफ जेट चोबीस नाइन जेट चोबीस तो इन में जो सप्लाई आती है वो कंट्रोल कार्ड के द्वारा आती है तो जो कंट्रोल कार्ड में 80-50, 85-50 और 15 वोल्ट एक सो चार्ज जे सो टैन के एजर एक और इन क्या वनों ये चार पांच आइटम जो हैं बिलके आई आई आरेफ जेट चोबीस और आई आई आरेफ नाइन जेट चोबीस को सप्लाई देते हैं तो हमें ये मालूम है कि इनके द्वार जो सप्लाई निकली वो सीधे हमको मिलती है ड्राइवर कार्ड में ड्राइवर कार्ड में मिली सप्लाई तो दोस्तों यहां से भी सप्लाई होके है ड्राइवर कार्ड में भी ओके है लेकिन लेकिन जब हम इस सप्लाई को मौस्फेट को देते हैं ये जो बारा लगे होते हैं तो यहां न आउटपुट आ रहा है और न बाहर ओल्टरों पर आउटपुट आ रहा है कारण कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि मॉस्फेट सही है 24 वोल्ट तो उस हमको कारण को पता करने के लिए आपको मैं एक सरकिट डाइग्राम की मदद से समझाता हूँ और उसके बाद फिर डाइग्राम भी दिखाऊंगा तो दोस्तों होता क्या है देखो मॉस्फेट का जो इंटर्नल होता है पहले हम मॉस्फेट बनाते हैं यह हो गया मॉस्फेट का गेट तो गेट जो होता है वो इधर हो गया बीच में ठीके दोस्तों इधर चले हम और इधर चले, यहां से हमने उठा लिया, ड्रेन को, और दोस्तों, इधर से जो एक लाएन आई, यह गई ऐसे, यह हमने बना दिया मॉस्फेट, और इन दोनों के बीच में दोस्तों, एक ड्रेन टू सोर्स, ड्रेन टू सोर्स, आप कभी भी ना पेंगे न, एक डायोड होता है लगा, यह इंटरनल मॉस्फेट का इंटरनल डाइग्राम है, इंटरनल, हुआ क्या दोस्तों, यह जो मॉस्फेट होता है हमारा, तीन तीन के चेनल में लगा है, तो यह इसका गेट है, यह इसका ड्रेन है, और यह इसका सोर्स है, अब हमारी वेल्डिंग मशीन में क्या होता है द ड्रेन और एक सोर्स इनके भीज में एक रजिस्टेंस और एमोवी या वी आर्डी बोल दीजिए इसको वी आर्डी जुड़ी होती है कौन सी यह दोस्तों देखिए एक यह रजिस्टेंस और एक यह एमोवी या वी आर्डी जो भी आप बोलते हो अपनी भाशा में यहां पे लगी होती है होता क्या है दोस्तों देखिए यह है 47 ओम पांच वाट की रजिस्टेंस और यह है 471 टू केवी ठीक है तो होता क्या है दोस्तों यह जब खराब हो जाती है तो दिखने में पता नहीं चलता है कि यह खराब है लेकिन उपर से थोड़ा सा काला पन आ जाता है या नीचे से तो हमको वो दिखाई नहीं देता है और हम कभी इस पर ध्यान भी नहीं देते हैं कि या यह खराब है या सही है तो इसके खराब होने से हो क्या जाता है दोस्तों इसको करते हैं साइड यह कनेक्शन हो जाता है कट दिया हुआ है ड्रेन टू सोर्स जो सप्लाई आएगी इस मॉस्पेट को मान के चलिए तीन सो तीस वोल्ट तो अभी तो प्रोटेक्ट है किसके द्वारा इसके द्वारा लेकिन जब यह खराब हो गया तो कनेक्शन तो बीच में टूट गया ना तो यह जो कनेक्शन तूट गया तो अब ड्रेन टू सोर्स तो कोई सप्लाई नहीं हुई जब सप्लाई नहीं हुई तो मॉस्पेट चालू कैसे होगा भया गेट पे तो हमने चेक कर लिया गेट को तो हम चेक कर रहे हैं लेकिन इस पे भी तो होना चाहिए ना भया इस ची तो दोस्तों यह जो प्रक्रिया है ना चारों चेनलों पे निर्भर करती है आईए समझते हैं कैसे जैसे कि एक कुर्सी में चार पाउं हुए एक दो तीन और यह चार चार पाउं होते हैं अगर मान लीजिए एक पाउं भी शोटा हो गया या खराब हो गया तो कुर्सी तो टिकेगी नहीं टिकेगी नहीं तो अब यह कुर्सी है मान लीजिए इनपुट इससे हम बैठ के आउटपुट लेते हैं तो बैठेंगे तो यह क्या गिरा देगी ना हमको गिरा देगी तो मतलब किसी काम की नहीं तो इसी तरह से यह वेल्डिंग मशीन में भ चार पईये जब ये चारों पईये हमारे सही होंगे तब ही जाके आउटपुट निकलेगा एक भी पईया खराब आउटपुट बंद तो हमको इस चीज पर गौर करना है बहुत कॉमन चीज है लेकिन हम छोड़ देते हैं और जो जैसा है वैसा ही कर देना है उंको फिर से तो ऐसा भी नहीं करना है कि भईया कई लोग मेरे को फोन करके एक पुछते हैं कि यहां अठारा एन पचास लगा है बचीजें एक सो भी लगा है दूसरे इंडक्शन का पड़ा है दिखने में वैसा ही है अरे तो ऐसे होता है एक पाउ में अठारा एन पचास लगाए हो एक पाउ में बचीजें एक सो भी लगा दिये चलेगा थोड़ी और इंडक्शन वाई जी बीटी है तो मॉस्पेट में बुसेड रख वो नहीं होगा जो जैसा लगा है वैसा ही होगा अगर आपको एक्विलेंट जीए डाटा शीट निका लिए एंपियर देखिए वोल्टेज देखिए फिर लगाईए आपको जो लगाना है अब वो फोन करें सर बार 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 उड़ गया तो बार बार उड़े गई न गरत लगाओगे तो तो दोस्तों ध्यान देने की बात जो थी वह यही थी इसको आप अच्छे तरीके से चेक करें जिससे कि आपका आउटपुट बढ़ियां आ जाएगा और वेल्डिंग करने लगेगी यही चीज थी जो आपको बतानी थी तूसरी जैसे कि आप देख रहे हैं यह मौस थ्री प्लेट आर्क 200 का डाइगराम है थ्री प्लेट वाली का इस को बोला यह अच्छे से नहीं दिख रहा है यहां से करके देखेंगे तो यह जो लिखा है वो लिखा है यह जो तीन मौस फिर लगें न दोस्तों एक दो तीन चार मैंने भी क्या बताया चार पाउं एक दो तीन चार चार पाउं में देखेंगे दोस्तों मान लीजिए हमने यह वाला चैनल उठाया इसका तो इसमें यहाँ पर देखिए यह है सप्लाई किलियर नहीं दिख रहा है दोस्तों थोड़ा बहुत छोटा है ठीक है मैं बता देता हूँ यह है 330 वोल्ट सप्लाई रेड कलर में जो लिखा है मैं लिख देता हूँ मान लीजिए यह है 330 वोल्ट सप्लाई आ रही है यहां से DC यह 330 वोल्ट DC मैंने आपको बताया एक रजिस्टेंस लगी है और एक 471 2KV इसमें देखेंगे दोस्तों जैसे यह एक मॉस्पेट दो मॉस्पेट तीन मॉस्पेट अभी दो मॉस्पेटों को ठा लिया हमने इसका ड्रेन और इसका सोर्स जब यह 330 वोल्ट में एंटर करेंगे तो अगर मान लीजिए कि यह यहां पे हो गया ब्रेक तो क्या यह 330 दर तक आएंगे यह इन दोनों के भी सब्लाई बनेंगी जब यह सब्लाई नहीं बनेंगी तो यह कैसे हमको तीनों आउटपुट देंगे तो हमको तो भाईया आउटपुट चाहिए इसलिए मैंने आपको डाइगराम दिखाया कि यह एक दो तीन चार चैनल है और जो आई आरेप की बात की वो इसमें आपको एक आई आरेप नाइन जेट चोवीस जेट चोवीस नाइन जेट चोवीस जेट चोवीस यह चार लगे हैं यहां से सप्लाई आगे बढ़ी तो यही था दोस्तों जो आपको बताना था कि कभी भी इसको नेगलेक ना करें यह चीज काफी बढ़ी है पूरी सप्लाइट टोड़ देती है सर्किट के प्रोटेक्शन के लिए है तो सर्किट का प्रोटेक्शन टोड़ देना मतलब आप समझते हैं कि करेंट इदर उदर नहीं जाता और दोस्तों जिस भी भाई को ओनलाइन कोर्स करना हो वेल्डिंग मशीन का फॉर ओनलाइन कोर्स तो वो इस नंबर पर कॉंटेक्ट करें और जिसको इस फिर पार्ट्स वेल्डिंग मशीन के आल टाइप के स्पेर पार्ट्स चाहिए वो भी इस नंबर पर कॉंटेक्ट करें पूरी जानकारी मिल जाएगी स्पेर पार्ट्स में हमारे पास दोस्तों मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ और एक बार फिर से दिखा देता हूँ कॉंटेक्ट करके मगा सकते हैं आई जी बीटी मॉस पेट सभी प्रकार के नंबर हमारे पास अवेलिबल होते हैं यह सभी प्रकार के डायोड वगेरा जो भी हैं सब मिल जाएंगी ओके दोस्तों वीडियो कैसे लगा शेयर सब्क्राइब लाइक कमेंट जरूर करें